हे एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस तरीके से आप एक बहुत ही निगेटिव, बहुत ही बुरे सिचुएशन से अपने डिज़ायर्ड विश को मैनिफेस्ट कर सकते हो। जब हम किसी निगेटिव सिचुएशन में होते हैं या फिर ऐसी सिचुएशन जो हमारे बिल्कुल ही अगेंस्ट है, ऐसी सिचुएशन में होते हैं, तो उस समय हमारे लिए पॉजिटिव सोच पाना बहुत मुश्किल होता है। बार बार हमारे फियर्स हमारे सामने आते हैं, निगेटिव थॉट्स सामने आते हैं और आपको अच्छे से ये बात पता है कि जो चीज़ आप फील करते हो, जैसी आपकी फीलिंग होती है वही आप अट्रैक्ट करते हो। जो आप सोचते हो वो अट्रैक्ट नहीं होता, बल्कि जो आप फील करते हो वही चीज़ आप अट्रैक्ट करते हो। और निगेटिव थॉट्स से तो निगेटिव फीलिंग ही आती है और जो डर की फीलिंग होती है उसकी फ्रिक्वेंसी बहुत ही लो होती है, जिसकी वजह से हमारी विश मैनिफेस्ट नहीं हो पाती। तो आखिर कैसे हम लो फ्रिक्वेंसी पे होने के बावजूद भी अपनी विश को मैनिफेस्ट करेंगे और हायर फ्रिक्वेंसी पे अपने आप को ईजिली शिफ्ट कर पाएंगे, ये सारी बातें इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ और ये बहुत ही हेल्पफुल और आसान होने वाली है। मैं videos में सिर्फ उन्हीं चीज़ों और उन्हीं आइडियाज़ के बारे में डिस्कस करती हूँ जो यूज़फुल होते हैं और जो वर्क करते हैं। इन सारी चीज़ों को डिस्कस करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने डेली कोर्स रूटीन नहीं ली है तो एक बार आप उसे लेकर ज़रूर फॉलो करें। उससे आप इजीली अपनी वाइब्रेशन को भी हाई कर सकते हैं और इससे लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प भी मिली है। अब मैं आपको उस आइडिया के बारे में बताना स्टार्ट करती हूँ। आपकी जो भी विश हो, आप जिस भी इच्छा को मैनिफेस्ट करना चाहते हो, जिस भी निगेटिव सिचुएशन में हो उससे बाहर आना चाहते हो, तो उसके लिए सबसे पहले आपको एक बहुत ही छोटा सा अफर्मेशन क्रिएट करना है और वो अफर्मेशन सिर्फ पॉजिटिव वर्ड्स का होना चाहिए। ऐसे वर्ड्स जो कि ईजी हों आपके लिए बोलना और आपको वो पॉजिटिव करें। सबसे पहले आपका काम यही है कि एक अफर्मेशन क्रिएट कर लो। अफर्मेशन कैसे क्रिएट करना है, अगर आप इसमें भी कंफ्यूज हो तो मैंने इसकी वीडियो ऑलरेडी बनाई है, डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक है, आप वो वीडियो देख लेना और उसके अकॉर्डिंग अपने लिए सिर्फ एक अफर्मेशन क्रिएट करना, क्योंकि एक अफर्मेशन बहुत पावरफुल होते हैं। सिर्फ एक अफर्मेशन आपको यूज़ करना है। अफर्मेशन एक बार आपका क्रिएट हो गया तो आपको उसे यूज़ करना स्टार्ट करना है। सबसे पहले सुबह उठकर आपको नाइन टाइम ये रिपीट करना है, क्रिएटिव पावर मेरे अंदर है और मैं अपने अंदर की शक्ति से अपने जीवन का निर्माण करती हूँ। जब आप ये स्टेटमेंट नाइन टाइम्स रिपीट करोगे तो आप बहुत ही ज़्यादा पावरफुल मोड में आ जाओगे और उसके बाद आप जो भी अफर्मेशन बोलते हो वो डायरेक्टली आपके सबकॉन्शियस माइंड में जाएगा और सबकॉन्शियस माइंड को ये मैसेज मिलेगा कि आपने अपनी पावर को एक्सेप्ट किया है, अब आप उन चीज़ों को मैनिफेस्ट कर रहे हो। और कॉन्शियस माइंड भी यहाँ पे चुप हो जाता है क्योंकि आपने माइंड से पावर ले ली है और अभी आपने अपनी पावर अपने पास ले रखी है, इसीलिए वो बीच में कुछ भी ऐसे इंटरप्टिव थॉट्स नहीं देता है और सिंपली आपके अफर्मेशंस आपके लिए इजीली वर्क करते हैं। तो आपका काम यही है कि पहले नाइन टाइम जो स्टेटमेंट मैंने बताई उसे आप बोलोगे, उसके बाद अपने जो अफर्मेशंस आपने बना रखी है उस अफर्मेशन को आपको नाइन टाइम बोलना है।
उसके बाद आप जो भी करो पॉजिटिव वर्क और खुश रहो। आप एक्सट्रीमली निगेटिव सिचुएशन में भी हो तो ये आपको जो आइडिया है वर्क करता है और ये हंड्रेड परसेंट करता है। ये सुबह में भी करो, सोने जाने से पहले भी करो और पूरे दिन में जब भी आप अफर्मेशन यूज़ करो तो उस वक्त भी आपको ये काम ज़रूर करना है। और ये काम आपको मिरर में देख कर ही करना है, विदाउट मिरर नहीं करना है। दो टाइम करना बहुत ज़रूरी है, सुबह उठने के जस्ट बाद और सोने जाने से पहले। यहाँ पे सबकॉन्शियस माइंड जो होता है एक्टिव रहता है और कॉन्शियस माइंड एक्टिव नहीं रहता है। उनिंदी अवस्था में होने की वजह से ये जो है डायरेक्टली मैसेज सबकॉन्शियस को आप दे सकते हो और ये आपके लिए बहुत जल्दी वर्क करती है। आपको अगर जल्दी रिजल्ट चाहिए निगेटिव सिचुएशन में होने के बावजूद भी, तो आपको इस आइडिया को ज़रूर यूज़ करना चाहिए। ये आइडिया मैंने अपने एक सब्सक्राइबर के साथ शेयर किया था क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा निगेटिव सिचुएशन में थी। उनके लिए कुछ भी कर पाना बिल्कुल पॉसिबल नहीं था क्योंकि उनके फादर की हेल्थ बहुत ज़्यादा ख़राब थी, साथ में उनके जो है शादी उनके पार्टनर से नहीं हो पा रही थी, उनका ब्रेकअप हो गया था और चारों तरफ उनके घर में बस दुख का माहौल था। तो आप खुद सोचो ऐसे में क्या किसी का मन करेगा पॉजिटिव अफर्मेशन को रिपीट करना। तो मैंने उन्हें यही चीज़ बताई थी कि आपको यही बोलना है कि आपकी जो मैनिफेस्ट करने की पावर है वो आपके अंदर ही है, तब जाके आपको अंदर से पावर मिलेगी और जब ये पावर मिलती है तो उस पावर को कोई ब्रेक नहीं कर पाता है। और अगर आपने अपने इस पावर को यूज़ करना सीख लिया तो यकीन मानो आप अपनी लाइफ में सब कुछ ईजिली मैनिफेस्ट कर पाओगे। इवन कितनी भी ख़राब सिचुएशन में भी आप हो उससे भी आप ईजिली बाहर आ सकते हो। ये हर बार वर्क करती है। और उनको जब मैंने इस चीज़ को बताया था, अफर्मेशंस मैंने क्रिएट करके जब उन्हें दिए, उन्होंने इस अफर्मेशन को यूज़ किया। वो ज़्यादा यूज़ नहीं करती थी, बस नाइन नाइन टाइम्स सोने से पहले और जागने के जस्ट बात करती थी, जो कि उन्हें नींद नहीं आती थी टेंशन से, वो सब उनके प्रॉब्लम ख़त्म हो गई सिर्फ इसको यूज़ करने से। तो आप खुद सोचो ये कितना एक्सट्रीमली पावरफुल है। उनका जो ब्रेकअप हुआ था, जो शादी नहीं हो पा रही थी, वो सारी प्रॉब्लम इनकी ख़त्म हो गई, ये मैनिफेस्ट भी कर पाई और ये जो चाहती थी उन्हें उस मामले में सक्सेस भी मिली है। फादर की हेल्थ भी इन्होंने अपनी मैनिफेस्ट की। तो जब इन्हें मिल सकती है सक्सेस तो आपको भी मिल सकती है और ऑफकोर्स आपने सक्सेस सुनी भी है। कुछ भी कोइंसिडेंटली नहीं होता है। अगर आपने सुना है तो आपके लिए ये साइन है कि आपको भी सक्सेस इसी तरीके से मिलेगी और आपको भी इसी तरीके से अपनी सक्सेस स्टोरी मेरे साथ शेयर करनी है ताकि मैं और लोगों के साथ शेयर कर पाऊँ, क्योंकि सक्सेस स्टोरी पढ़ के बहुत सारे लोगों को सक्सेस मिलती है, वो सक्सेस को अट्रैक्ट करते हैं। तो आप लोगों को भी ऐसे ही अपनी सक्सेस स्टोरी सबके साथ शेयर करनी है। लगातार मैं सक्सेस स्टोरी शेयर करती हूँ, पोस्ट करती हूँ, तो आप उन सक्सेस स्टोरी को भी पढ़ा करो, वो आपके माइंड को पॉजिटिव वे में रिट्रेन करेगा और उसके बदौलत आप अपनी लाइफ में अच्छी चीज़ों को अट्रैक्ट कर पाओगे। क्योंकि हम जो देखते हैं, सुनते हैं, उन्हीं चीज़ों को अपनी लाइफ में आकर्षित करते हैं। इसीलिए हमेशा अच्छा देखो, अच्छा सुनो और अच्छा बोलो, हमेशा खुश रहो। मैंने अफर्मेशन की एक गाइड तैयार की है, रिलेशनशिप हीलिंग और डेली कोर्स रूटीन। अगर आप मेरी कोई भी गाइड लेना चाहते हो तो उसके लिए आपको मुझे मेल करना है या फिर इंस्टा पे मैसेज करना है। साथ में टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलना, वहाँ पे मैं चीज़ें शेयर करते रहती हूँ। तो आज के लिए इस वीडियो को मैं इतना ही रखूँगी। Thank you so much for watching. God bless you all and I love you all.